हेलो गाइस, मैं साल श्रवेंद गुपता, मैं बिजिनिस रवल्मेंट और डिजिटल मार्गेटिंग में धील करता हूं मैंने बहुत सारे बच्छों को ट्रेंड किया है जो आजकल बहुत अच्छी जॉब कर रहे हैं और बहुत सारे स्टुटेंट ऐसे हैं जो बहुत अच्छे काम भी कर रहे हैं और मैं बिजिनिस में लोगों को मॉटिवेट करता हूं उनकी स्ट्रेटिजी स्पे काम भी करता हूं ऐसे बहुत सारे बिजिनिस हैं जो मेरी कांसलिंग लेते हैं तो अभी बात करते हैं डिजिटल मार्केटिंग की की डिजिटल मार्केटिंग क्या है तो बता दूँ आपको की डिजिटल मार्केटिंग वो मार्केटिंग है जो डिजिटल प्लेटपॉर्म के थुरू होती है आजकल जो जवाना है वो ऑनलाइन डिजिटल मार्केटिंग आ डिजिटल प्लेटफॉर्म्स के यूज़ करते हैं जैसे यूट्यूब है फेस्बुक है इंस्टाग्राम है ट्विटर है मैंनी मौर अब रही बात की यह इतना इपॉर्टेंट क्यों है तो आपको पता है आजकर चीज़ें बहुत जल्दी वाइरल हो जाती है तो जिससाब से चीज़ें वाइरल हो रही हैं तो क्यों ना मार्केटिंग को भी उसी तरीके से वाइरल किया जाए इसके लिए हम डिजिटल मार्केटिंग को यूज़ करते हैं आज के जमाने में डिजिटल मार्केटिंग बहुत पावर्फुल मार्केटिंग स्ट्रेटेजी को आपको सीखने से काम नहीं चलेगा किया आप यहां से पड़के घए पयपर देडिया आपको दिनो के वसके करते हैं कुछ हो एक बनाते हैं ढूर्प करते हैं जह स्टे जीज Bugün और इस्टेजीज्स को हम एपलाई करते हैं और उसके बाद हम देखते हैं कि पीपल जो लोग हैं हमारे आसपास वह स्ट्रेटिजिस को आप कैसे देख रहे हैं कैसे उन पर कमेंड कर रहे हैं इसलिए आपको यह जरूरी है कि आप डिजिटल मार्केटिंग सीखें और आप उसको साथ के साथ इंपलिमेंट करें तो कि जब तक आप उसको इंपलिमेंट नहीं करेंगे आप कुछ भी सीख नहीं पराएंगे आपको शुरू में लॉसस होंगे मैं मानता हूँ आपको शु फजिरेगर धर जूदेचेंग में जो बहरी स्टूदेंट्स भी कर रहा हैं और आप भी कर सकते हैं जैसे एग्जिव एंटीट cab आप कर सकते हैं नेक्स वैनेस्ट किया डिजिटल मार्केटिंग, आप पैसिव इंकम का सोर्स जनरेट कर सकते हैं, आप उसके साथ कम से कम एक से दू घंटा रोज अगर digital marketing सीखने में दें तो आप बहुत आसानी से web development और professional blogging सीख सकते हैं और जब आप web development और professional blogging सीख जाएंगे तो आप धीरे धीरे ये पता लगा पाएंगे कि चाहें वो affiliate marketing हो या फिर drop shopping हो आप इसके तुरू कैसे एक passive source अपनी income का generate कर सकते हैं तो digital marketing की बात मैं यहीं पर खतम करता हूँ आगे मैं आपको मिलूँगा तो आपको digital marketing के कई सारे interesting facts बताऊँगा Thank you very much for listening